किसी ने कुछ कह दिया तो क्या जोश में आकर अपनी जिंदगी बरबाद कर लेगा मेरी बात मान नीचे आजा M.I.T. छोड़ कर I.S. में आकर क्या हासिल कर लेगा जिद की वज़े से किसी के हाथों मारा जाएगा या फिर हवालाद पहुंच जाएगा या अमेरिका चला जाएगा और मैं शांती से जीऊंगा बहुत खुश था तोरह पढ़ने लेगा फिर इसे जरा समझाओ इसको I.S. की इंटर्व्यू में तीन में से कोई एक ही सेलेक्ट होता है ना जी शायद ये फेल भी हो सकता है अब अब इसे इतनी चिंता क्यों कर रहे है बहुत होश्यार हो में इस एक्जाम में पांच सो में एक पास होता है जिसे इसने पास कर लिया है अब इसके लिए इंटर्व्यू कौन जी बड़ी बात है है तुझे अपने फैसले पर अफसोस होगा नीचे आ जाना बेटा अफसोस होने तक अपने तरीके से जीने दीजे मिस्टर दश्रत पच्चीस साल का हो चुका हूं मेरे जिंदगी मुझे जीने दीजिए यह पांच साल की उम्र से तु यही तो कर रहा है फ्लाइट मिस हो जाएगी नीचे आना पापा अब बस भी करो उड़के जाएगा तो भी फ्लाइट नहीं मिलेगी बिकार में चिला के थकिये मत चली अंदर चलते हैं चलो बेटा यह यह लोग में स्विदाश्वत इस दुनिया में सबसे अच्छी तरह से मेरे बारे में जानने वाले आप ही हो ताइम पर टिकेट कैंसल किया होता तो एक लाग रुपय बच जाते अब उसे मेरे अकाउंट में मत चोड़तेना अगर तुझे अमेरिका नहीं जाना है तो घर में मत आना आप इसे घर से क्यों निकल रहे हैं यह अपनी मर्जी से पला बढ़ा है और अब अपनी मर्जी से जीना चाहता है इसे हमारी जरूरत ही क्या है सुन भाई अपना पेंठाउस रेंट पर देगा कम से कम वहां पापा तो नहीं होंगे पांच अजार एक्स्ट्रा दूंगा बहुत फेक चुका है चल अभी वो बैग भी उठा ले वो फासा तीला पर खड़े होकर सिम्बा को ना मुड़कर देखके भाग जाने को बोला था पर मुसफा भी तो भाग सकते थे सिम्बा को बचाने के लिए दुश्मनों से लड़ाई करनी थी ना डाडी को देखके 24 दिन हो गय आंटी फोन भी नहीं किया उन्होंने तुम डाडी को जितना मिस कर रही हो न उतना ही डाडी भी तुम्हे मिस कर रहे होंगे इधर देखो तुम अगर अच्छे से स्कूल जाओगी न तो डाडी आ जाएंगे तुम्हें वो गाड़ा अच्छे से कोई क्लू मिल पाया कि अभी तक नाथिंग यार I'll let you know if I find anything ए माईरा माईरा हां तुम्हारे भाईया के मिसिंग होने से इसका क्यी कनेक्शन है या नहीं बता नहीं पर जिस दिन वो गायब हुए थे कुना नाम का ए गुंडा पर उन के पास कांसल्टेशन के लिए आया था नर्स ने मुझे बताया क्या यही लोक तंत्र है पिछले हफ़ते हुए मतदान में बूत ओपन हुए एक घंटे के अंदर ही अपना वोट्रीग होने वाली यूवक का सवाल पूछना गलत है क्या सवाल गलत सही का नहीं है एक वोट के चूक जाने से सारी विवस्था को दोशी ठहराना ये गलत है विवस्था के बारे में प्रैक्टिकल नॉलेज ना रखने वाले ऐसे मूर्ख अगर देश छोड़ कर चले जाए तो ही बहतर है विवस्था के खिलाफ खड़े होने वाले हर इंसान को एंटी नेशनल कहकर उन्हें देश से भगाने के लिए देश कोई उनके बाप की जागेर नहीं है कुछ यूवक का यही कहना है देश में रहते हुए सिस्टेम से लड़ने पर फाइदे की जगे नुकसान हो जाता है अरे अखिर है कहां पर नियूज हां अरे अचानक से फैली हुई नियूज है यह बता ना सच बोल तुने जगणा किया ना बोल तुनी रहा नहीं छोड़ों की दीदी रुको बता जूट बोलने लगा है तु बोल सच बता मुझे क्या क्या तुने रुको क्या जानवरों की तरा मार रही हो यह क्या बात हुई क्या हुए इसी से पूछ लो क्रिकेट कहलते हुए नाक की हड़ी तूट गई है और इसने स्कूल में जगणा भी किया है जब तक मैं नहीं जाओंगी इसकी स्कूल में एंट्री नहीं है स्कूल बस वाले ने अभी बताया तो क्या इसकी जान लोगी तर्रेज कहीं और नहीं परकि माबाप के रूप में घर में ही होते हैं तू बहुत अच्छी नसियत दे रहा है उसे तुम जाओ मैं जाओंगा इसके साथ ठीक है तुम ही जाना मामा जो हो हुई excuse me sir yes, come in yes sir आपका बेटा है यह आपके बच्चे हैं इनकी बुवा हूं मैं इसका मामा हूं बोलिया what's the problem I love you if you love me circle yes if you don't circle no hello मैंने तुम्हें लव लेटर नहीं दिया है तुम्हारे भांजे ने मेरी भाती जी को दिया है तो बताईए अब मैं क्या करूं क्या पूछ रहो क्या करें चाटा मार उसके गाल पे उसे चाटा लगाऊंगा तो उसकी फिलिंग्स मर जाएंगी क्या shameless thing excuse me आपके एक्सेंट से लगता है कि आप अमेरिका में पली बढ़ियो यह इस पे सर्कल किसने बनाया तो यह देखकर इसने इसकी नाख फोड़ दी और इसने उसकी नाख फोड़ दी है ना पीट को मारने वाला मैं नहीं What a shame इसमें शेम फिल करने जैसा कुछ भी नहीं है उनके मन में जो लव है वो अलग है और आपके मन में जो लव है वो अलग है बच्चों के नजर में लव का मतलब है सिर्फ पसंद बच्चे अपनी बढ़ती उम्र में हर कदम पर एक नए रिलेशन्शिप के बारे में सीखते हैं उन्हें हम जितना प्यॉरली देखेंगे वो भी उतना ही प्यॉरली देखेंगे सुनो आरिया आंटी को sorry बोल कर फिर कभी प्रिया से बात नहीं करोगे एक मिनट आप क्यू sorry बोल रहे हो ऐसे गधों को एक टांग पर पूरे स्कूल में दोड़ाना चाहिए वर्ना हर लड़का हर लड़की को लव लेटर देता फिरेगा हमारे स्कूल में इस तरह सब के सामने पनीश करने के वज़े से ही वो ऐसा करते हैं इनने तो लव शब्त का मतलब भी नहीं पता है प्लीज इनने छोड़ दीजे सर नो आप अपने घर के फ्रस्ट्रेशन्स स्कूल में ले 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 थेंक यू सर चलो आरिया स्क्यूज मी मैं नेम इस अभी हाई मैरा अपको इतराज नहों तो हम थोड़ा वक्त साथ बिता सकते हैं एक्स्कूज मी मतलब क्या आप मेरे बतीजे के साथ और मैं आपके बच्चों के साथ टाइम स्पेंड कर सकता हूं श्या ओके प्लीज क्यों तुझे हिंदी नहीं आती है पर उसे पसंद नहीं है अरे मेरी कुडिया तुम्हें इतनी अच्छी हिंदी किस ने सिखाई मेरे पापा ने ओ ठेक है तुम्हारी आंटी क्या करती है और यहां और कितने देन रहेगी मेरा आंटी टीनिटी कॉलज की मिजिक स्टूडेंट है डैदी के रिसर्च सिंटर से वापस लोटने तक वो यहीं रुकेंगी इसके बाद अमेरिका चली जाएंगी ओहो तो परदेसी पंची है ठेक है मेरा एक छोटा सा पजल सॉल्फ करोगी तुम हो गोरी और यह है देसी गोरा और तुम्हारी बुआ है देसी तो इतनी छोटी सी फैमिली में इतने रेसेस कैसे हो गए सिली इट सो सिंपल मेरे दादी इंडियन है मेरे दादाजी अमेरिकन है डादी दादाजी की तरह गोरे पैदा हुए और मेरी बुआ दादी की तरह पैदा हुई और मैं भी मेरे डादी की तरह गोरी पैदा हुई और पेटे मम्मी की तरह पैदा हुआ मेरी मम्मी मर गई मेरी गुडिया हम सो शॉरी बेटा है यह नफ्यूर्पी डिर्फी थे शॉर्ण बोई यह यह सच वेल-मनद चेट तंक यू आप्र आप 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 देर मॉदर थैंक्स पोर यह लुडिया सुनाय, आप म्यूजिक स्टुटेंट अगर आपको लोकल म्यूजिक के बारे में स्टडी करना हो या तेलोरो में घुमना हो तो मुझे बताये, I'll take you. Sure, of course. We'll catch up. This is my fiance's call. I need to take this. I'll see you around. Come. Hi. Yeah, I'm good. How are you? क्यों आरिया, आउंटी ने मेरे बारे में कुछ में नहीं पूछा ना, तुम क्या करते हो, पूछ रही थी, तो तो तुमने क्या बताया? आयाइटी में पढ़ कर माइटी में सीट पाकर तेलु पूरो में बेकार घुमते हो, ऐसा बताया. क्यों पीक बताया प्रणुमते हो, तो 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 इताया हो, तो तो क्यों उतला कर तो, अ, उतला कर तो थी, सज ढ़ आंध्रा समाज पार्टी से अलग होकर आंध्रा प्रचा पार्टी की स्थापना कर पहले चुनाओं में ही जबर्दस जीत हासिल करने वाली श्रीमती विशाखावानी को देश के कोने-कोने से प्रांधिय पार्टी का अभिनंदन मिल रहा है यहां ऐसे हालातों में केंद्र में ज्यादा में जीत हासिल करने वाली इंडियन डेमोकरटिक पार्टी को हमारा साथ नहीं मिलेगा ऐसा सबस्ट किया विशाखावानी ने श्रीमती विशाखावानी जी के बेटे काई कलूरी MLA विश्नु वर्धन को गवर्नर रमाकान जी ने सरकार की तयारी के लिए चुनावती दी है कानून और निया विवस्था को दबाव में आए बेना इमानदारी से काम करना चाहिए नई सरकार के आते ही राज्य में नौ कलेक्टर्स, छे एस्पीस्ट और दो जज़िस की बदली हो गई है जितने भी मर्डर्स हैं, करप्शन्स हैं, उनके बारे में तीन साल में सूच लेना आखरी दूस साल में वोट दिलाने वाले यूजनाओं के बारे में सूच सकते हैं वोटर छोटे बच्चों जैसे होते हैं सुबर पिटाई करो और शाम को एक बिस्किट का टुकड़ा फेग दो तो खुशी से उचल जाते हैं पूर्वा मुखमंत्र के इशू किये गये सारे कॉंट्रेक्स कलब थे सो वो सारे कॉंट्रेक्स रत कर रिवर्स टेंडर चारी किये जाए मैडम अब तक 30% इन्वेस्ट किया है अब कैंसल करेंगे तो हमें कंपणी बंद करनी पड़ेगी अगर ऐसा हुआ तो नई कंपणीज भी इन्वेस्ट करने की हिम्मत नहीं करेंगे लाखो लोगों की नौकरी चलिजाएगी, एकनोमी भी डाउन हो जाएगी आप लोग सिर्फ अपनी कंपनी के बारे में सूचिए, एकनोमी के बारे में सूचने के लिए हम हैं अब क्या करें, आप ही बदाईए मैडम उस पार्टी के लिए जो किया, वही कीचिए वाक, मत, विद्या, व्यापार पेशा जैसे फंडामेंटल राइट्स को प्रोटेक्ट करना होगा गुना भाई आया है अरे, अंदर लेकर आना चाहिए था, कॉफी पी लेते अगर हर जगा कॉफी पेएंगे, तो पेट खराब हो जाएगा फैक्टरी में कितने लोग काम करते हैं? पांच हजार लोग महिने का कुल पगार कितना होगा? कम से कम तीन करोड तो वो तीन करोड इस अकाउंड में डाल दोगे, तो वरकर्स को पगार हम देंगे जरकार को लेने वाले हर ज़रूरी फैसले में जनता की राय लेनी चाहिए, जैसे प्लेबिसाइट्स मुर्डर भी करना हो, तो सोच समझ कर करना होगा तभी अपोजेशन डिफेंस में आ जाएगी किसानों की इच्छा के मताबिक एडुरू कोड तक तेलरू के आकरमन को रत करने का पिछली सरकार ने कोड से ओडर ले लिया है सुप्रीम कोड की आदेश का मान ना रखते हुए, मुडरू कांटूर तक तेलरू पर आकरमन कर मचली का व्यापात कर सकते है ऐसा राज्य सरकार ने विवाद स्बत जियो जारी किया है इस जियो की वज़े से मच्याकार खुशी मना रहे है तो दूसरी और वही की आसपास के किसान विरोध कर रहे है अब तक जो हमारे उपर हमले हुए हैं, उससे हमारी जिन्दी की बरबाद हो चुकी है, हम चिला कर कह रहे है तो वापस नए आतिक्रमन की क्या बात कर रहे है अगर वो इलेक्शन जीते हैं, तो वो क्या सोच रहे हैं, कि वो कुछ भी करेंगे है इस जियो से बादित किसान होने के नाते, इस मैने के 16 तारिक को सारे जिले में बंद का ऐलान करता हूँ देख रहा है इनकी हालत, गवर्मेंट का बदलना यानि पुराने गुंडे अंदर जाकर नए गुंडों का बहार आना है ये ग्रभ रेविश के दिन आकर नकली डॉक्यमेंट्स दिखाकर जगा मेरी ये बोल रहे हैं, क्या हम पागल लगते हैं, क्या इतने सारे एक्जम्स को लिख चुका है, अब इंटरव्यू के लिए भी इतनी सारी बुक्स पढ़ना है, इंटरव्यू के लिए कोई सेप्रेट सिलाबस नहीं होता, इसलिए इतनी बुक्स पढ़नी पढ़ती हैं, अब समझाना तू, क्यों मैं ऐसे टॉर्चर एक्जम्स एक ही जगा को दो लोगों को बेचनी के लिए वो कोई पागल नहीं है, मेरी जमीन पर खर बना कर मुझसे जबान लड़ा रहे हैं तू, हमारी जिंदगी से वैसे भी खेती दूर कर चुके हो तुम, दिन रात मेहनत कर बना इस घर को भी तुम छीनना चाते हो मुझसे, बर तू यहां पर कैसे, रिष्टेदार है क्या, तूमारे डॉक्यमेंट में सहर्वे नंबर दूसरा है, हाँ, वो जब मैंने खरीदा तब बदल गया, बदल गया तो कोट में जानी की जुरत तुम्हे है, एक लेगल प्रॉपर्टी में जबरदसी गुसनी के जुर्ण में, अ हुड़! कोई कोट का ओर्डर मांग रहा था ना कोट खुद आ चुका है देखने में तो लगता है कि किताबी कीडे हो तुम जैसे कीडे जब तक किताबों में रहते हैं तब तक ही सुरक्षित हैं बाहर निकलकर बेकार की चीज़ा में टांग ळड़ाएंगे तो हमारे पैरों के नीचे गिर कर कुछले जाते हैं जाओ, अपने किताबों में जाकर छुप जाओ बेकार में पैदा होकर बेकार में बढ़ रहा है तू सहीघा पैदा होते ही छूरी हाथ में लेकर बिकार में टांग अड़ाने वालों को मारते हुए बड़ा हुआ हूँ जान बड़ी नाजुक चीज है रहे, उफ करते ही, बुझ चाती है हेडलाइट नीचे कर, नीचे कर हेडलाइट, नीचे कर बुलाना कौन है रहे तू, है बदा कौन है तू, हमारे बीच में कोई प्रॉबलम है तो हम सॉल्फ करेंगे ना, अपना हीरोजम जाकर अपने बाप के पास दिखा, एक प्लोट पर दो सर्वे नंबर्स, दो प्लोट जैसे बंपर ओफर देकर हमारी जिंदीकी को मिटी में मिलाने वाल बात करने जैसा कुछ नहीं है रहे, उस तेलरी को पर कुछ बंद का ऐलान किया था ना, उसे पीछे ले, वरना, तुझे मार कर, तेरी ही पीवी के साथ, तेरे ही घर में खर बसाँगा। आर वी गोईगा। दुझे लुटनो, से इस तेल ओन में सक्वाइब लुटनो, से स्टील उन्में बस्ताइम, किसे बात कर रही है? प्यान से, कितना बत लगईगा। कभी कभी दो तीन घंटे यह पी पूरा दिन? अग्भी तो तीन घंटे यह पी पूरा दिन? ओनो, जश क impacts our the future with you and scary! Just stop your bullshit.... 〇ची, are they breaking up? I don't know Aunty, are you breaking up with Nitinvil? Who are you talking to? Arya is asking if we are going to the super century Priya please hang up the phone and do your homework क्यों आरिया ब्रेक अब हो गया क्या बता मैं नहीं जानता मामा जी मुझे बड़ एंचुरी में लेकर चलो ना प्लीज ए एक हथे में मेरा इंटव्यू है और तुझे बड़ संचुरी ले जाओ जाओ जा कर अपने नाना से पुछ ले जा नहीं वह बहुत बोरिंग है प्ल मैंने बच्चो से प्रॉमिस किया था कि बड़ संचुरी ले जाओंगी पर मेरा मूद ठीक नहीं है तो if you don't mind and if you're free क्या तुम लेकर जाओगे? Of course, I'm free only. In fact, मुझे भी बोर हो रहा था. मैं लेकर जाओंगा था. थैंक यू, I'll see you. Hello, hello, Myra. Yeah? तुमने कहा तुम्हारा मूद अच्छा नहीं है. तुम भी साच चलो कि तो अच्छा लगेगा. I promise, you won't regret it. मैं तुम्हें बता रहा हो ना, तुम्हें बहुत मज़ा आएगा. Please join us. Okay. Okay. Break-up सुनते ही, रेडियो गया. जाधा ही दोनने लगा है तु. Go push, go push. We won, we won. Yay. Yay, it was fun. Yay. इनके पापा रिसर्ज के काम से अफरिका गएं कहकर बच्चों से जूट बोल चुकी हूं. और उस बात पर यकीन कर ये लोग खुश हैं. ये खुशी उनके चेहरे से कब गाइब हो जाएगी सोचकर ही डर लगता है. भाइया को गाइब हुए तीस दिन से जादा हो चुके हैं. उनके साथ क्या हुआ कुछ नहीं पता. जिस दिन वो गाइब हुए उसी दिन गुना नाम के गुंडे से मिले ये बात जान कर तो और भी डर लग रहा है. पुलिस है के बिल्कुल ध्यान ही नहीं दे रही है. सर वरुन मिस हुआ उसके पहले वो कलेक्टर से मिला था. मिस हुआ उसी दिन गुना नाम का गुंडा वरुन से मिला था. ये किड्नैप केस है. सर आपको क्यों नहीं लग रहा है? मतलब क्या कहना है तुम्हें? मैंने कलेक्टर ने कुंडो ने मिलकर तुमारे भाया को किड्नैप किया है क्या? मैं बच्चों को अडॉप्ट करके अपने साथ अमेरिका ले जाना चाहती हूँ. बच्चे इंडियन सिटिजन होने की वज़ए से उनके पैरेंट्स की सिगनेचर चाहिए या फिर उनके डेथ सर्टिफिकेट्स चाहिए. इस लाइक अम स्टॉक इं लिम्बो विदाउट अ कॉन्क्लूजिन तु दा केस. ऐसी सिचुएशन में मेरे लिए बच्चों से बढ़कर और कुछ भी नहीं है. I want to adopt them. But that bastard. My fiancé. वो बच्चों को अनाथ अश्रमें छोड़ने के लिए कह रहा है. इसलिए मैंने उसे छोड़ दिया. Myra, लड़कियों की मम्ता ना देखने वाला इंसान नहीं हो सकता. इस सिचुएशन में तुम ही उन बच्चों की मा हो. यह समझने वाला ही तुम्हारी लाइफ में होना चाहिए. सब ठीक हो जाएगा. Hello? Myra Hanson? Yes? यह एक बार आप आफिस आ सकती हैं? Okay. उढकी में टीक हो बुम हो द्रादी करिया हैं? No more. cessor होची और आप तेलरू में मचलिया पकड़ते वक्त मिलिया है इने आसपास कहीं पर भी बॉड़ी नहीं मिली है उनके कपड़ों पर ब्लड स्टेंस भी नहीं है तुम्हारे भाईया उनकी वाईफ के गुजर जाने के बाद डिप्रेशन की वज़ा से एलकोहॉलिक हो चुके थे हमें इन्वेस्टिकेशन से पता चला है सुईसाइड टेंडनसी भी हो सकती है ऐसा पता चला है सर एक पर उन बच्चों को देखिए सर कोई भी पिता उन्हें छोड़कर स्यूसाइड करने की सोच सकता है आप कोई साइकेटरिस्ट हो सुईसाइड करने वाले का माइंड़सेट कैसा होता यह जानते हो क्या तुम इस केस को सॉल्फ करने से जादा आप कोई से सीूसाइड केस बनाने में ہी जादा इंटरेस्ट लग रहा है बलड स्टेंज नहीं है तो सीूसाइड हो गया कहकर लिग दोगे बॉडी ढूनने की ज़रुआती नहीं है वो नदी जाकर समंदर से मिलती हैं कहां जाकर तलाचिले बता सकते हो बिना प्रैक्टिकल नॉलेज के बात मत करो देखिए अगर उन बच्चों की कस्टडी आपको चाहिए हो तो एक तो आपके भाया की दस्तगत चाहिए होगी या फिर उनकी डेट सर्टिफिकेट चाहिए शायद हमें बॉडी मिल जाएगी इस होप में इस केस को ओपन रखकर इसी तरह टाइम बेस्ट अगर करेंगे या फिर डेट सर्टिफिकेट लेकर अमेरिका जाकर अपने बच्चों का फ्यूचर संभालेंगी ये एक बार अच्छे से सोच लीजिए ये सेटिल्मेंट में दिखने वाला टैलेंट केस सॉल्व करने में दिखाईए सर इसे लोक अप में लेके जाओ अब लेकर जाएए और क्या कर सकते हो यूनिफॉर्म अपन कर अभी स्टॉप इसलिए कहां साइन करना है मैरा, are you out of your mind? ये मर्डर है जानते हुए भी ये लोग ड्रामा कर रहे हैं तुम क्यों नहीं समझ रही हो? समझ रही हुँ इसलिए कहां केस क्लोस कर दो उनके लिए प्लीज लीव दिस डैड़ी को किसने मारा होगा डैड़ी को किसे ने नहीं मारा बैठा वो मम्मी के पास चले गए लेकिन मायरा अंटी तुम्हें डैड़ी से ज्यादा प्यार करेंगी पानी की विमुक्ती किसां की प्रददी तेलोरू माफिया का अंच होना चाहिए सर आज बंद है गाड़ी स्कूल में पाक कर दीजिए आपको जाना है हमारे आटो वाले ड्रॉप कर देंगे गाड़ी स्टेशन में रखकर दिल्ली जाना है आने तक तीन दीन इहा रहेगी क्या बाई पूलिस पर पत्थर भी नहीं पेके बस में आग भी नहीं लगाया स्कूल मार्केट बंद भी नहीं करवाया ये किस तर का बंद है बॉस ऐसा कुछ भी किये बिना ही एक आदमी ने ब्रिटिश वालों को भगा दिया था सर अब ही तो बस शुरुवात है दो पहर तक देखना हर जगा आग लगीगी सर वैसा करना है तो वो पुलीस या राज के गुंडे ही कर सकते हैं सर हम नहीं आत्मा हत्या करने वाले किसान है सर हम हत्या करने वाले गुंडे नहीं है अगर किसान हो तो आटो क्यों चला रहे हो किसान की तरह जी नहीं सकते और पढ़ाई हम करने ही सकते एक बार वो मैप देखिये सर तो हमारी कहानी समझ आएगी पिछले तीन सालों में तेले रू के आसपास के गाउं के 900 खिसानों ने आत्मात्य कर ली थी सर ये आपके न्यूस चैनल्स में कभी कबार दिखाई देने वाली खबर हो सकती है सर पर वो आत्मात्याय नहीं थी सर हत्या थी ये 40 साल पहले एक वर्क के वोट्स के लिए शुरू हुई कहानी है एक समय में एशिया में सबसे साफ पानी की नदी तेलोरों में थी मचवारों और किसानों को एक समान रूप से जिंदगी दिया करती थी पर उस नदी पर कबजा कर कृत्रिम मचलियों का पालन बढ़ा कर एक व्यक्ति ने सारे मचवारों को अपना वोटर्स बना लिया उसके बाद सोसाइटीज, लोन्स, लीज कहकर सारी नदी को अपने कबजे में लेकर उनी वोटर्स को अपनी व्यवस्ता में गुलाम बना चुकी है हजारों करोडों का सामराज्य बना चुकी है उस व्यक्ति का नाम है विशाखावानी उस व्यापार का नाम ही मत्से गंदा फिशरीज है राजनिती से व्यापार को, व्यापार से राजनिती को खरीद कर आज सारे राज्य को अपने कबजे में ले चुकी है इसमें किसानों का क्या नुकसान हो रहा है? मचलियों को डालने वाले कृत्री माहार के कारंड पानी खुराब हो गया नदी के बांध की वज़े से पानी का स्तर गम हो गया समुद्रे के पानी के उल्टे बहाव के कारंड उसके खारे पानी से लाखो एकड की खेती बर्बाद हो गई कभी वो नदी ऑक्सिजन देती थी आज जहरीली बन गई है सुप्रिम कोट के ओर्डर के खिलाफ जाकर अपना कभजा बढ़ाती जा रहे हैं सर सरकार खुद गुंडो जैसा बरताव करे तो हम जैसे लोग किसको जाकर सुनाए सर मैंने बोला था ना फ्री राइड है हमारी कहाने पर विश्वास करोगे तो वही हमारा पेमेंट होगा सर सर उस दिन मैंने जो आपको कहा वो मन में मत रखिये आपको उन गुंडों से बचाने के लिए ही ऐसा कहना पड़ा उस पर छे मैनों से शूटेट साइड का ओडर है सर अगर पुलीस ही कुछ नहीं कर पाई तो आप क्या कर पाओगी सर उसे मार भी दिया तो उसकी जगा कोई और ले लेगा वैसे गदे इस सिस्टम में पैदा ना हो उसका ध्यान रखने वाले किसान हुआ गन शौट की तरह इंटिव्यू देकर इस ओटो वाले किसाद एक चिल बियर मारे एका मरते दम तक याद रखो के सर अल दे बेस्ट सर थेंक यू अल दे बेस्ट करेंग मारे तरह वाले किसे ऑगि बभ टार करेंगा त्रेन में बार-बार तुमका इंसाइटी हो जाती है, पैनिक करते हो, फिर भी तुम्हें ट्रेन से ही जाना है इंसान को उसकी मेमरीज डिफाइन करती है उसे उनका सामना करना चाहिए, उनसे भागना नहीं चाहिए वाटेवर यार ये, वहाँ दे करते है हुआ भो रुट जा है रुट जा है हुच जा है है एई! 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 इतिहास में टेलरू की प्रमुखता क्या है? कम से कम दस शताप्त पहले वेंगी राजाओने शासन की अपरांत है. पूरी सिस्टम ही करप्ट है, सर तो सारे करप्ट है, सर. विट ओल्डू रिस्पेक्ट. क्या आप में से कोई ओफिसर्स हैं जो करप्ट नहीं है? हैदराबाद में हुए रेपिस्ट लाइव एंड काउंटर पर तुम्हारी क्या राय है? अराजकता है. कैसे? सब के लिए एक समान रूप से काम करना ही न्याय है, सर. आलसे पंदेरी करना पक्षपात से चंता का न्याय व्यवस्था के उपर का भरोसा तोड़ने का काम ही कर रही है हमारी न्याय व्यवस्था. इस पर राजनीती ने टेंपरेरी सोलुशन जो ढूंडा था, वो था एंकाउंटर. अगर वही उन्रे पिस्प में से कोई मंत्री का बेटा हो, तो क्या उसका इंकाउंटर होगा, सर? मिस्टर अभिराम, आपके पास के गाउं में, इंटरकास्ट मेरेज करने वाली है कि युवा जोड़ी का गाउं के लोग विरोध कर रहे हैं, और दूसरा गाउं एक लड़की पर ऐसे डटेक कर रहा है, पहले आप कौन से गाउं जाएंगे? जो काउं नस्दीक होगा, उसी काउं में पहले जाओंगा, सर? What's the point of this question, सर? 22 में पहले कौन साथ हो आता है? मुर्गी पहले आई या अंडा पहले आया? कोई भी आंसर दो, वो करेक्ट ही होगा. तो वो परस्नेलिटी इंटर्व्यू कैसे वा, सर? या फिर सिस्टम में एंटर होने से पहले ही, राइट या रॉंग नहीं होता, ये कहकर कॉंप्रोमाइस कना सिखा रहा है हो. मिस्टर अभिराम, आर यू चैलेंजिंग दे इंटेग्रिटी आफ दिस बोड़? नो, सर, आम चैलेंजिंग दे इंटर्विटी आफ दे इंटर्व सिस्टम, सर. तो फिर इस एटिट्यूट के साथ, उस सिस्टम में कैसे फिट हो गे? फिट होने के लिए सिस्टम ही कहा है, सर? राज की अनायक, सरकारी नौकर कोट के दीन खोड़े, सम्विधान को समानता से खीचते हुए एक दूसरे की, खलती को खंडित करते हुए आगे बढ़ेंगे, तब ही ये गाड़ी सड़क पर रहेगी, सर. पर सद्धा की नशे में धुद्ध ये राज की खोड़ा, अगर रास्ता भठक कर बाकी के दो खोड़ों को अपनी मर्जे के मताविक चला रहा है, तो सिस्टम कैसे बचेगा, सर? सर, कई लाखों लोगों को फिल्टर करके मिले हुए, वैल्योबल प्रिंट्स को सिस्टम में धक्यला जा रहा है, पर उन्हें सचाई के साथ काम करने का मौका कहां मिलता है, सर? अगर ये परस्नेलिटी इंटर्व्यू है, तो ये परस्नेलिटी वहाँ कैसे मिस हो रही है, सर? जिन्हें समाज में रहने का हक नहीं है, वो गुंडे, तिन तहाड़े मासूं बेकासुरों की जान ले रहे हैं, तो उन्हें कंट्रोल करने वाली विवस्ता ही उन्हें पाल रही है, ऐसे कुछ इंसिडेंस देखकर ही इस इंटर्व्यू में आया हूं, सर? उन्हें ये पावा किस ने दी, सर? चाहे वो मैं रहूं, या चाहे कोई और रहे, पच्छतर साल से सरकार है, इसी ब्रह्मेजी रहे थे, सर, पर उस सरकार की असलियत क्या है, ये कोई नहीं जानता, सर. वोट्स द पॉइंट अफ दिस इंटर्व्यू, सर, इफ नॉट इंटेलेक्टिल मास्टर्बेशन? मिस्टर अभिराम, इस टेंपरमेंट के साथ आप इस फिल्ड में काम नहीं आओगे, I'm sorry. इस खेल में रूल्स नहीं है, बलकि ये खेल ही नहीं, बस खिलवाड है. I'm sorry, चाचाची. ये मेरे भाया की कमपाइल की हुई रिसर्च रिपोर्ट से अंकल, घर खाली करते वक्त मिली थी. मुझे तो ये पक का एक पॉलिटिकल मॉर्डर लगता है. I wish I could help, but system ही रिस्पॉंड नहीं करेगा. तो फिर मैं अक्यला क्या कर सकता हूँ? मैं यूएस जाते ही डबलो एचो में रिपोर्ट कर दूँगी. आप यहां से एक एस रिउपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकल? हे मामा जी घर पे आ गए. आयेस बन गए क्या? इंटर्व्यू का क्या हुआ? हो ना क्या है? आपके इच्छा के मुताबिकी हुआ है, अंकल. यह इंटर्व्यू में हार गया. आप जाकर वापस वही टिकेट्स बुक कीजिए. इस बार बिजनेस क्लास में बुक करता हूँ. बाई. दिस इस माइ कॉन्टैक नमबर. मैं आपकर तुम्हें पिक कर लोंगी. अब ही. तुम जैसे लोगों को इस सिस्टम में नहीं रहना चाहिए. बल्कि बाहर रहना चाहिए यही देश के लिए अच्छा होगा. जिस टीक इज़ी अभी. वोप आप सी यू सून. भायाँटी। भायाँटे। पायाँणी। विच्छेयाँ। य Cole सव्के सWow कर से दो हो दो आरे प्रीव बाई आउट चल बैट दे मुझे एक टपा फे आउट हो जाएगा बोलागा ना स्रेट कैच लिया ना ऐसा तो आप नहीं बोलेते अरे यह तो अभी से करॉप्शन किंग मान यार चल बैट दे मुझे मैं नहीं जोड़ूगा बोलना नहीं मा तेलरू की नवासी मिस्टर अभीराम ने आइट में मिक्यानिकल एजिनियर की पढ़ाई कर गोल्ड मेडल जीन दिया है पिछले चुनाव में इस यूवक ने चुनाव की विवस्था पर सवाल खड़ा कर दिया था और खबरों में बना हुआ था इतना ही नहीं इस यूवक ने पहले ही अटर्प में अभी ऐसी क्राक कर लिया है जो की काबले तारीव है इस यूवक के इंटर्व्यू से कैबिनेट सेक्रेटरी के साथ साथ सारे पानल मेंबर्स इंप्रेस हो गए हैं अमेरिका की बड़ी-बड़ी कंपनियों से उनके लिए ओफर्ज आ रहे हैं सी एनी न्यू मेडिसन और वेक्सिन सैंपल टेस्ट में सक्सेस होने के बाद ही मार्किट में इंटर्डूश करते हैं पिल्कुल वैसा ध्यान पब्लिक एड्मिनिस्ट्रेटी में भी अपलाई करने पर ही वो एक मैच्छ डेमक्रसी होगा मैं जब से केविनेट सेकेर्टरी बना तब से चाहे जो पार्टी हो सारे देश में इंपलिमेंट करने से पहले एक ब्रिक लेवल एक्सपेरिमेंट होना चाहिए ऐसी मेरी इच्छा है मिस्टर अभी, यू आर डेट एक्सपेरिमेंट आगे भविश में UPSC कलेक्टर को बनाने के अलावा उन पर राज्य सरकार के जो भी अधिकार है उन्हें भी अपने हाथों में लेकर इसी दिशा में केंदर सरकार ने एक एक्सक्यूटिव अरेंजमेंट बिल का प्रस्ताव लाया है एक्सपेरिमेंट कर रहा हूं इसलिए ये मत सोचना कि तुमें अनलिमिटेड पावर्स मिलेंगी किसी भी पॉलिटिशन को तुमें ट्रास्फर करने का दिकार नहीं होगा ये एक ही कंफर्ट तुमें मिलेगा इस प्रोपोजल के लिए पहले परियोग के लिए आई एस टॉपर अभिराम को यूपी एसी बोर्ट पश्रिम गोदावरी जिला कलेक्टर के रूप में नियूप किया गया है इस पच्छिस साल के बैचलर के काम के उपर ही इस बिल का फविश्य निर्फर करता है ये केंद्र सरकार के नेतरित्व के अन्याय का एक और निदर्शन है ये एक्सपरिमेंट जरूर फेल्ट है को का का एंस्पेक्टर को डिर्फर के लिए मघ्यां था कौन के डिर्फरा अट तंथा। कि उवाज़व मीघ्ट नेतंहिक विपकार विवेंटा फैट जी सब नेके गे क्ढें़िधा इसके बारे में पूछ रहा हूं इन्हें तो दो हफ़ते हो गए सर जब ये बीमार पढ़ते हैं तो हॉस्पिटल ले जाने पर एक के जगा पर दूसरा आके बैठ जाता है डिमांज पूरी होने तक चाहिए जितना भी वक्त लगे टेंट नहीं हटाएंगे ऐसा कह रहे हैं ये लोग तो फिर हमें और ब्रिटिशर्स में क्या फर्क रहे जाएगा हम यहां है जनता के प्रॉब्लम सॉल्ब करने के लिए सेटलमेंट्स करने के लिए नहीं इधर नहीं अधर ध्यानदी जीए जी लिए लिए ले गगी हैं जी सोल्जर्टा मेंद चुन्द की दोटें आज तक इस जिले के कलेक्टर का भविष्य एक पॉलिटीशन के हाथ में हुआ करता था लेकिन आज से वो युपी असी बोर्ड के हाथों में है मतलब इंडिरेक्टली वो भविष्य मेरे हाथों में है इस बात का ध्यान रहे पुराने तरीके में और नए तरीके में एक ही फर्क है अब तक पॉलिटीशन के घरों में सिक्रेटली हुए सेटिल्मेंट्स आज से यहीं लीगली पब्लिकली और पीस्फुली होंगे चुटकी बजाते ही व्यवस्था को बदलने के लिए ये कोई सेनवा नहीं है ना ही मैं भारतियों हूँ और ना ही कोई अपरिचित बाइ चॉइस बुरे होकर जीना चाहने वाले को कोई नहीं बदल सकता सिस्टम के मताबिक सजा देने के अलावा आप मेंसे कई लोग अच्छे अफिसस बनकर जीना चाहकर भी ना जीने वाले हैं उन्हें वो मौका देना ही मेरा लक्ष है और वही असली बदलाव होगा नया आने वाला हर कोई ऐसा ही कहता है सोचकर मजाग समझने वाले पास के जिले में अभी से ट्रांसफर करवालो वरना तुम्हारा करियर बरबाद हो जाएगा ये मेरी गैरेंटी है एस पी सर सर उस दिवरे कर गुना की केस फाइल लेकर मेरे रूम में आई अब तक चौदा मदर्स चार रीप्स कुल मिलाकर अठरा आप राध है छे महीने से शुटेट साइट का ओडर है हाव दू एक्स्प्लेइन दिस सर एक स्पेशल टीम के साथ छे महीने से ढूण रहे है हम लोग आपको ऐस NSI जॉइन के कितने दिन हुए है तीन महीने सर शुटेट साइट ओडर का मतलब क्या है जेल काट चुका कैदी बाहर के लोगों को और उनकी मान मर्यादा को हानी पहुँचा रहा है सर उसे देखते ही गोली मार देने का कोर्ट का ओडर है सर वो तो बाहर के लोगों को अच्छी तरह दिखाई दीता है कहीं आपको कोई सिलेक्टिव विजिन नाम की बीमारी है सर जिस दिन से आप आए हो उस दिन से मेरी परिमिशन के बिना मेरे स्टाफ को बुला कर उन्हीं के सामने साफ साफ मेरी बेज़ती कर रहे हो यानि अब ये लुका छुपी किसलिए अच्छी से बात करते हैं नाम गुना को टच किया तो विशाखावानी से वार डिकलेर करने जैसा ही है ये गुना के साथ साथ उसे मारने वाला भी समाधी में चला जाएगा ये बात गाओ वाले सब जानते हैं इस ट्रांसफर से हमें कौन बचाएगा सर इस ड्यूटी के साथ साथ घर में बीवी बच्चों को संभालने की ड्यूटी भी है हमारी सर एसपी सर आप अज़ेंटली आजी से बात करके दूसरे जिले में ट्रांसफर करवा लीजिए घर की ड्यूटी संभालिए अब जाईए सर गुना कहां रहता है मैं जानता हूं सर अगर आपका सपोर्ट मिले तो मैं हिम्मत कर सकता हूं सर गुना को शूट करने वाला मारा जाएगा ना चलो वो मौत कैसी होती है मैं भी देखता हूं अब तो वे पुफ़ सुधाकर उस टेपार्टमेंट वाले ने भाई तुम्हें मारने के लिए दो कुत्ते निकले है ऐसा बताया अब तक निकले सारे कुत्तों का क्या हाल हुआ यह बताया नहीं कि तुझे पूछा तो उसने क्या जवाब दिया हम क्या बताये भाई तुम करके दिखाओ ना दो आदमी और दो बंदूक सब कुछ खत्प कर दोगे क्या हम आई sorteण न चर आखच को, której चुडंशस कर दो कर जो नच्हों कर दो है throws रह ले है उडिए! हाँ! हवाह झाल झाल जान बहुत नाजुक चीज है, उफ करते ही बुझ चाती है चाहे वो तेरी हो, या मेरी हो और खाडनेक चाहे पारा करेशा है या में आड़ा करेशनी आड़ा या में पार शाफ साथ कर दो माईरा माईरा इनके साथ तो बच्चे भी योगे जाकर देखो ये सर्ट माईरा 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 ड़क्टर डोक्टर! उसको multiple fracture है, और उसके सीर में लगबग 40 ठाके लगेंगे, बट शेज लगी, शेवल सर्वाइब, पर उसको बार बार टॉर्चर करके रेप किया गया है। आप आप करेंगे, उसके का। यह जुए करहें ला आपके लाँ कि लक्तारंस,। है आपा के ले को अलीकोचैता है। मार डादा सर क्यों मार दिया और बोडिस को कहा भेखा गुना के अलावा कोई नहीं जानता है सर नाली के केड़े है सर अभी मार देता हूँ एंकाउंटर बता देंगे सर भूलना मत आज हमारे घुस्से में न्याए है मार देंगे करन उसस्पी जैसा कोई किसी और केस में असली आरोपी को छुड़वाने के लिए इसी तरह एंकाउंटर के नाम से मासूमों को मार डालेगा रोक पाओगे क्या रोक पाओगे क्या तुम अन्याए होने वाले हर बार कानून को अपने हाथों में लेकर चनता पुलीस मीडिया अन्याए व्यवस्था को कंट्रोल करते हैं तो इसे व्यवस्था नहीं कहते कोर्ट और्डर से गुना जैसे आरोपी को मारने के लिए बिना कोर्ट में पेश की आरोपी को मारने में जो फर्क है वही व्यवस्था है सारे गुनाकारों को कोर्ट में प्रेसेंट करो लोग भुलने से पहले ही इन्हें सजा दलवा दो अगर और कुछ करोगे तो उनमें और हम में क्या फर्क रहेगा सीम साब का कौनवय आ रहा है रास्ता क्लिया जान को खत्रा नहीं है फिलाल वो अनकॉंशियस है केस कौन हंडल कर रहा है डॉक्टर डारेक्टली कलेक्टर साहब हंडल कर रहा है आप लोगों का काम है आप ही कीशी है ओके सर गोपाल ये सर तुम यहीं रुको और सब कुछ संभालो ओके मैडम प्रॉब्लम सॉल्व करने के लिए कहा तो और इसने कले में बांदी नालायक कहीं का पहले तो इस हास्से से जूज रही विक्टिम जल्दी से ठीक हो जाए यही प्रार्थना है इस इंसिडेंट में पकड़े गए सारे गुनेगारों को कड़ी से कड़ी सजा मिले नियाई विवस्था को यही विंदी करती हूँ गुणा को हमारी पार्टी ने पाल पोस कर रखा है विरोथी पार्टी तो यही प्रचार करती है वो छे महिने में जो काम नहीं कर पाए, वो हमने छे हफ्तों के अंदर-अंदर ही करके दिखा दिया इस हिसाब से गुणा को किसने पाल पोस कर रखा था यह आप भी समझ लीजी सर, कलेक्टर अभिराम के अपॉइंटमेंट को आपने खंडन किया था पर उन्होंने ही इस ओप्रेशन को आगे बढ़कर अंजाम दिया इस पर आप क्या कहना चाहेंगे? किसने कहा है? यह हमारे सरकर ने प्लान किया हुआ एक सीक्रेट ओप्रेशन था और कलेक्टर अभिराम हमारे चेन ओफ कमंड का एक पासिंग पॉइंट है बस राश्ट्र के सारे माफिया का अंत करना ही हमारी पारटी का लक्ष है और वो इस एनकाॉंटर से शुरू हो गया है सारे राश्ट्र में इस तरह के काम करके हम राश्ट्र में शांत ही फेलाना चाहते है पॉलिटिकल लेडर्स हमारे डिपार्टमेंट को फ्रीडम देंगे तो रिजल्ट्स कैसे होंगे यह आप सभी ने देखा है हम चाहते हैं कि आगे भी यह सपोर्ट ऐसा ही चलता रहा कि इस एंकाउंटर के मामले में तुम दिख लो सर जस्ट अ मिनिट सर सीम जी ने इस केस को परसनली मुझे हैं तुमुझे आने से मना किया है सर ऐसी बात नहीं है जिसका काम है वही इसे अच्छे से कर सकता है कलेक्टर होने के नाते जिले में कोई भी काम हो वो डिरेक्ली हंडल कने का अधिकार है मुझे आफकोर्स सर आप ही फाइना अथॉरिटी है सर ये लू कौन है दुनिया में कहीं बर्भी यूएस सिटिजन्स पर क्राइम होता है तुम आँ के कॉंसुलेट असिस्टन्ट की हेल्प करना उनकी ड्यूटी है और उनका साथ देना हमारी ड्यूटी है अनी कंसर्न्स अब नॉट अट अल सर लू प्रब्लम सर लू प्रब्लम इस दिस अमेलिसन गॉइंग देर यस मैम किन आ चेक इस इस रॉंग डोसिज प्रिस्क्रिप्शन किस ने दिया था चीफ डॉक्टर ने दिया है वट्स हैपनिंग यह पेशंट कु मारने का ट्रेटमेंट चल रहा है है मांड यू लैंग्वे सर यहलो कॉन है आपको नहीं पता क्या इसे लिखने वाले आप ही हो ना सर वो कोई गलती से हो गया सर सिश्टर निकाल दो निकाल दो से इंसानों की जानचायासी घलती को घलती नहीं कहते हैं बाहर चलिए अब सर यहां क्या चल रहा है मैं अच्छी तरह समझ चुका हूं आप जाकर दूसरे पेशेंट्स को संभालिए कौन हो तुम यहां क्या कर रहे हो विशाखावाणी जी का पीडियों हो सर लड़की के प्रोग्रेस का ध्यान रखने के लिए कहा है प्रोग्रेस यह बात है प्रोग्रेस अजाब टुम आवाणी आवाणी निया आप प्रोग्रेस कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अईस्ट नहीं मिला चाथ इस दी वर भाए भी आफिर कर दो गाए फिर अगाना ही होगा जो प्रोसिजर अटिका आफ भी और सब्सक्राइब प्लीज लिए लिए अप्लीज रेंग अगुड़ इसर्ण गो इस फिर्न वा लिए प्लीज प्लीज रेंगें नो सॉर्वर यह गवे इन वह प्रड़ अग्वार के सब्सक्राइब गुए अव्यूंगे व्यूर्ण तया यह प्राइब मेडम् अवर्ड़ के अप्राइब अन्दर गया है उन लोगों ने जिस तरह अरण को मारा था हूँ, वैसे मुझे भी मारना चाहते थे मैं लड़की हूँ ना, इससे लिए इस तरह मारने की कोशिश की मुझे कंट्रोल करने के लिए, मेरी आँखों के सामने, बच्चों को इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज, मंदा हॉस्पिटल में जो रेप विक्टिम है, मायरा हांसन, उन्हें अभी-भी होश आ गया है, ऐसा डॉक्टरों का कहना है लोग मायरा हांसन की तबियत के बारे में अपडेट जाने के लिए बेसबरी से इंतजार कर रहे हैं मायरा, मुझे बसे एक बात बताओ, तुम अन डॉक्यूमेंट्स के साथ अगरी बार किस से मिली थी मैं यूएस चाहती ही डबलू एचो में रिपोर्ट कर दूँगी, आप यहां से ये केस री ओपन करने में हमारी मदद करेंगे क्या अंकर क्यूएस पड oni हमारी का है पत्व लोगों ने विद्व किया है, क्या इस से ग्यांग रेप कह सकते हैं? सम्की प्लीज कहि कि इस बारे में आपका क्या कहना है, यह रेप है? हाँ यह देश का सबसे भयानक रेप है ये सिर्फ एक लड़की पर हुआ रेप नहीं है हमारे 75 साल के लोग तंदर पर रोज हो रहा रेप है प्रक्रिती, पर्यावरन, प्राणों पर हो रहा रेप है ये इस रेप में विक्टिम एक नहीं है बलकि माइक्स कैमरास पखड़ कर खड़े रहने वाले आप लोग ये सब देख कर सुनकर भी कुछ ना करने वाले लोग इस रेप में सजा पाने वाले गुनहेगार चार नहीं है बलकि एक सामराज चाहिए इस इस माइ वाइफ राधिका चेह महीनों से बिना के और होने वाले एक नसों की बीमारी की शिकार हुई है आज इसकी दड़कने रुक रही है मेरे लिए मेरे बच्छों के लिए दड़कने वाला दिल मैं आशिरम मेडिकल कॉलिज में नियूरोलोची डॉक्टर और प्रोफेसर का खाम करता हूँ कॉलिज में पढ़ाई के दौरान ही मैंने और राधिका ने शादी कर ली मैंने जब से प्रेक्टिस शुरू की है मैंने किसी को ना समझाने वाले नसों की बीमारी से बाधित होने वाले केसिस फेस की हैं महीने दर महीने उन पेशिंट्स का काउंट बढ़ता ही चला गया हमारे जिले में अब तक तीन हजार केसिस रजिस्टर हो चुके हैं मेरी वाइफ पे इस बीमारे से सिख हुई तभी उसके बारे में एक क्लू मिला इस बीमारे से बाधित सारे पेशिंट्स में एक कॉमन हैमिट होती है हर रोज फिश खाने की वो फिश तेलरू में बढ़कर मच्से गंदा फिशरीज के जरिये डिस्ट्रिब्यूट होती है तेलरू में असी टकका फिश टैंक्स मच्से गंदा फिशरीज के लीज में है मीट शॉप्स में बचे हुए वेस्ट को मरे हुए जानवरों के एक केमिकल में पिगला कर मचलियों को आहर के रूप में देते हैं मचलियों जल्दी से बढ़कर ज्यादा मुनाफ़ा कमाने के लिए वो ऐसा करते हैं तीस साल से इस नदी में मचलियों के इसी तरह से पाला जा रहा है इसके करण सारा तेलरो सीला इस नाम के बैक्टिरिया से मर चुका है ये बैक्टिरिया नदी के हर मचली के अंदर है काफी हद तक हमारे खाने से पहले ही वो बैक्टिरिया मर जाता है पर कुछ रेयर केसिस में वो जिन्दा बच जाते हैं और डेरिकली प्रीन पर अटेक करते हैं इस बीमारी से आने वाले हर पेशिंट में ये बैक्टिरिया पाया गया है पंचियों की संख्या कम होती जा रही थी तो पंची ही है ना ये समझ कर ध्यान नहीं दिया पंचियों को जीवन ना देने वाली नदी इनसानों को जीवन कैसे देपाईगी आसपास के लाखों एक रखेत बरबाद होने का कारण और किसानों के आत्मात्याओं का कारण भी ये पुल्यूशन ही है सिर्फ नाम के लिए ये च्छेनली का पानी है पर ये पानी पीने के यॉप्योग करने के लाहिए नहीं है ये गंदगी आसपास के लाखों जिन्दगी उनको इंफ्लूएंस कर रही है और इसे निकलेक्ट करके बैठना एक जंदा लाश के जैसा है अटरा साल की उम्र में युए सिटिजन शिप छोड़कर इंडिया में पढ़कर यहीं पर सेट्ल हुआ है इन रिपोर्ट से एक्शन लेने के लिए भारतियता अपने मूँ पर लपेट कर भारत देश को अपने कंधों पर ढो रहे अपने ऑफिशल से मिला ये असली इंडियन वरून हैंसन हमारे डीसी से मिलने के बाद वो कहीं दिखाई नहीं दिया उसी डीसी से मिलने के बाद, इनकी बहन, फिलाल हॉस्पिटल में इलाज पा रही मायरा हैंसन, वो भी फिर दिखाई नहीं थी. सर, मैंने अपनी ड्यूटी की थी, आफिसर्स को इंफर्म किया था. यूर नट अ पोस्मेन, मिस्टर नश्रत! नट अ पोस्मेन! जिम्मेतार डीसी होने के नाते, एक मरन कांड में आपका रिस्पॉंस इतना ही है! सर, वो रिपोर्ट बेसलेस है, रिसर्च खलत है, हमारे पबलिक हेल्थ ओफिसर ने काउंटर रिपोर्ट गी थी, सर. सर, सर, वैसे रिपोर्ट बनाने के लिए कहने वाले भी डीसी साव हैं. बैसा करने के लिए मुझे भी, ओपर से ओडर आया था, सर. As of now, you both are suspended and are under investigation. से परिशिक्ट कर拂टा से पना. झार फिंखता कि इस खबसे जायी स đến परेast रूम नीच्छे और डार्विन की दुनिया में बापो और हल्दान कर एक बापो ने मेरे पिताजी को गिफ्ट किया था दूसरा मेरे पिताजी ने मुझे गिफ्ट किया इस से ज्यादा मेरी इन के लिए और कोई वैल्यू नहीं है प्लीज बोली जनम देने वाली मां की तरह होकर आप किसी की जान कैसे ले सकती है फिलोसोफी के बार में बात करने आया हो या अपनी प्रॉबलम के बार में बात करने आया हो तेलूरू से जो प्राण आपने निकाले हैं उने वापस लोटाई है यही मांगने आया हूँ क्या कहाँ लेकिन जो प्राण निकल चुके वो लोटते नहीं अपनी मुठी से मुक्त कर दोगी तो तेलूरू में प्राण वापस आ जाएंगे यही प्रकृती की शक्ती है पर तेलूरू के सहारे धा इलाख वोटस जीते आ रहे हैं फिर उनके प्राण का क्या होगा उनकी जिंदगी के बारे में सोच कर ही यह प्रोपोजल लाया अपोजिशन जब आवर में था तब तो ऐसा नहीं हुआ अब हो जाएगा ऐसा लगता है तुम्हें तो फिर एक्जेकेटिव होने के नाते खुद से ही एक्शन लेने के अलावा और कोई रास्ता नहीं है माड़म एस पर कॉंस्टिउशन कानुनी सभा आदेश के मताबिक ही उद्योगियों को काम करना चाहिए लगता है ये बात भूल गए हो तो एस पर कॉंस्टिउशन कानुनी सभा आदेश मारण उम का कारण बनता है तो उद्योगियों को फॉलो करने के जुरूरत नहीं है फॉलो करेंगे तो आप जैसे लोग हिटलर बन जाते हैं हिटलर हो या गांधी सब जन्ता की ताकत से ही लीडर बने है और जन्ता मेरे साथ है जिन्दगी और मौत का फर्क बता चलने के बाद जन्ता जिन्दगी को चुने की मैडम आपको नहीं चला तुम्हें एक कहानी सुनाती हूँ राश्ट्र में पहली बार कॉप सूसाइटी का निर्मान करने वाले एक फ्रीडम फाइटर की कहानी असली लोग तंद्रा लोकल गवर्नस में ऐसा लोगों को भाशन दिया करता था लोगों की जिंदगी सवाने के लिए कम्यूनिस्ट जंडा लेकर सड़क पर निकल पड़ा सब को सुनने के बाद इलेक्शन से पहले ओपोनेंस ने डाली हुई खांस खाकर आने वाले पाच इलेक्शन्स में उसे डिपॉसिट भी ना मिले इस तरह हरा दिया उन्हीं लोगों ने एमेजंसी का सामना करते हुए पुलिस की गोली बारी में अपने दामात को खो दिया तेरा मही ने जील में सड़कर लावारिसों की तरह मौत को गले लगाया उस इनसान का नाम है हनुमंत्रा उनकी बेटी का नाम है विश्या खावानी पिता के लाश को चिता देते वक्त कर भी नी थी उस दिन उसने चिता को आग लगाई अपने पिता के लाश को नहीं बलकि पिता के अंदर समाई सच्चाई को आग लगाई और उनकी लाचारी को उस आग को अपने सीने में रखकर अपने पिता को हराने वाले तंत्र को अपनी मुठी में रखकर जीते हुए जी रही हूँ आज मतलब जनता को उल्लू बना कर जीना ही आपका तंत्र है एक कार्टोनिस्ट के बनाय हुए एक घटिया कार्टोन को प्रिंट करने से मना करने वाले एक तमिलियन पर घुसे से बॉंबे से साउथ इंडियन्स को मार कर भगा कर प्रचानायक बना और उसके कुछ साल बाद तक नौर्थ इंडियन्स को अपने राज्चे से भगा कर राज के शक्ती बन चुका था वो फैसिस्ट फैमिली आज उस राज्चे की रोलिंग पार्टी है जाती के नाम पर हमारे देश को अलग-अलग करने वाला हर एक गधा एक नायक है सबसीडी के जरिये सबको आलसी बनाने वाली हर पार्टी एक रोलिंग पार्टी है जहां अज्यान इकठा होता है वहीं धोखा पैदा होता है कलेक्टर मौत क्या है और जिन्दगी क्या है तुम समझाओगे तब भी वो नहीं समझेंगे तुम्हारी आखे गंदी नदी को देख सकती है और मेरी आखे पूरे मेले समुंदर को देख रही है डार्विन के कहने के मताबिक बंदर ही आगे चलकर इंसान बना है किसी भी लोक तंत्र में at any given point of time असी प्रदिश्यत वोटर अभी भी बंदर है इस होशेर माइनोरिटी के पास उस बेवकुफ बंदर के पास एक ही पावर है वोट और ऐसी विवस्था से क्या मिलेगा और आजकता क्या लावा उन में से जो भी उस बंदर को चाला किसी सिखाएगा वही उस पिरमिट पर होगा और इसी ले चाहे कोई भी डेमोक्रिसी फंक्षन हो तुमारा जो इश्वे उस पर मेरा equation simple है नदी के कारण बादित हुए लोग केवल एक लाग है अला पाने वाले वोटर्स की संख्या धाई लाग है यही मेरा हिसाब है और इस प्यूर ले डेमोक्राटिक इस होल थेरी में आप एक छोटा सा लोजिक मिस कर गई मैडम इंसान यहां से यहां तक चेंज तो हुआ है करेक्ट है पर इस चेंज को चलाने वाली एक शक्ती है कॉंचिंस मनस साक्षी आज आपके सामने खड़े होकर सवाल पूछने वाला मनस साक्षी इस वर्जन से नेक्स्ट वर्जन के इंसान में बदलने के लिए आपको एक हफ़ते की मौलत देता हूँ अगर तब तक आपके मन में बदलाव आया तो उस रास्ते पर हम एक साथ चलेंगे वारना इसी पहाड से नीचे गिर कर चरित्रहीन हो जाएंगे आप बिलकुल हिटलर की तरह और आपको उन परिणामों के खबर नहीं है और मैं उन परिणामों को देख रहा हूँ थैंक्स पो यूर टाइम बिल्ड़र के जाएंगें झाल झाल अलग अलग करके प्रांथिया पार्थी को मिटाने के लिए केंद्र सरकार चाल चल रही है उसका एक भाग ये नया कलेक्टर है जो तुम्हारी बली चड़ा रहा है इस कैम में मुझे फसानी की कोशिश में वो तुम्हारी पेट पर लात मारा है इस पल से मच्यक गंदा फिशरी इस मेरा नहीं है तुम्हारा है इस कंपनी में हर एक मच्यकार एक समान का हिस्सेदार है विशका वानी निदाबब एक में विशका वानी निदाबब आप गुस्से से रास्ता रोको के ये जानते हुए भी आया हूँ क्योंकि इस नदी पर आप सभी का हक है पर अभी भी क्या वो नदी आपकी ही है चालीस साल पहले आसानी से या मश्लियां फकड रहे थे तब तक वो नदी आपकी थी पर जब जीवन देने वाली इस नदी को लीस पर छोड़ दिया गया उसी दिन ये आपके हाथों से निकल गई या फिर मुझे बताईए आपने इससे क्या पा लिया एक के काम पर चार खाते हुए अपनी बढ़ोत्री में आप ही अर्चन बन रहे हो अपना आलसी पन यहां लेटा कर रखे अपने बचों को भी विरासत में दे रहे हो इस बांद को टूटने से नुकसान आपका नहीं होगा आपको इस चक्र में भसा कर आपसे दस गुना ज्यादा कमाने वाले इस सोसाइटी के प्रेसिडेंट्स आपसे हजारों गुना ज्यादा कमाते हुए आपके भविश्य पर सिंघासन डाल कर बैठी हुई वो न्यूकता है आपका डर, अग्यान, मासूमियत, विश्वासी उसके सिंघासन के चार पैर है उस सिंघासन को बचाने के लिए अपने गुनाहों को छिपाने के लिए आज आप सभी को उस कमपनी में भागीदार बनाया गया है पर उसका लाब कभी भी आपको नहीं मिलेगा, यहीं सच है इस नदी में क्या हो रहा है आप जानते हो वो गलत है ये भी जानते हो पर उस जाल से निकल कर पहार देखने के लिए डरते हो किस लिए डरते हो, आखर किस लिए डरते हो आलस के लिए, या न्याए के लिए सौ साल पहले वेंगी राज समराचे को बचाने के लिए बोरी सासे आये वीर हैं तुम्हारे दादा और परदादा तुम्हारी तरह हरबात और बदलाव के लिए वो तो नहीं डर गए थे ना एक बार डर नाम के इस बांद को तोड़ कर देखिए तो सिंगहासन के बैर टूटेंगे इस मा की हदकडिया खुल जाएंगी डेलूरू में एक बार फिर जाना आएगी तुम्हारे साथ साथ उन किसानों को भी जंदगी मिलेगी आसानी से मचलियां फकड़ने की शक्ति आप सब में है कुल वृत्ति के आगे आपके बच्चे भी अपनी शक्ति के मताविक आगे पढ़ेंगे मैं यहां आया इस नदी के लिए ही नहीं बलकि आपके भविश्य और आपके बच्चों के भविश्य को भी बचाने आया हूँ तो आप रोकोगे या रास्ता दोगे मर्जी आपकी है और आपकी इजाजत के बिना यहां से एक कदम भी आके नहीं बढ़ाओंगा और एक बांध भी नहीं तोड़ूंगा कर दोड़ूंगा झाल झाल ए कलेक्टार तुमने कितना लिया इनसे ये नदी हमसे चीन कर तुम उन लोगों को देना चाहते हो क्या अब ए घोंचो और कितने साल तुमारी चलेगी हाँ आओ देख लेते हैं चलो रहे मार देते हैं ने बोड़ेंगे ने किसी को चांस में मार देंगे एंज बोड़े voll भान हम लेखब, बोड़े झाल पाल प्लियमं वकलो! चार्च! वोर दो को! बिकलो! कि जादू? जादू? कर दो कर दो हर दो कर दो कर दो बतालीय आए जेक पोजिए राया हो चृच्षर बताली लगा अचोर्ट लगा उली बताली कि झालए पालि एक दो कि पुाल हो जो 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 हुआ कि रखाए अजय को अजय को, हुआ हुआ जो जोटी को, युआर जा है अजय को! कर दो कर दो कर दो को कर दो कर दो कर दो जो झाल झाल क्या हुआ इस दुरखटना में कुल 15 लोग मारे गए हैं और 22 लोग घायल हुए हैं शांती कायम रखने के लिए टेलरू के ग्राम में और आसपास की जगहों पर 144 सेक्शन लागू कर दिया गया है कलेक्टर अभिराम को UPSC बोर्ड ने सस्पेंड कर दिया है इस संघटना से Legislative Control से Executive Branch को अलग करने की राय केंद्र सरकार के लिए एक बड़ा सवाल खड़ा कर रही है प्रजा की समस्याओं के बारे में कोई जानकारी ना रखते हुए गैर सिमेदाराना काम कर इस मौत को अंजाम दिया गया है केंद्र सरकार ने इस संघटना में तुरन फैसला लेने के लिए Supreme Court के अंतरगत एक ट्रिबिनल का आयोजन किया है तलरो स्कैम को कवर अप करने में कलेक्टर अभिराम के पिता का होना भी एक विशेश बात है अब ट्रिबिनल का फैसला क्या होगा असेजी का इंतिजार है अलो गुस्सा आ रहा है ना पर मुझे तो तुम पर इस वक्त दया आ रही है ऐसा लग रहा है कि मेरे पिताजी लोट कर वापस आए तुम्हें जिस परिडाम की खोज है वो तुम्हें जंदा में कभी नहीं मिलेगा इस देश में कोई भी आरो के बढ़ाई, व्यवसाय, परियावरण, इकोनॉमिके बारे में नहीं सूच रहा है उनकी सोच सिर्फ जाती मत भेद उस वक्त की जरूरत को पूरी होने तक सिमित है उनका बदलने का इरादा नहीं है और बदलाव लाने का हमारा को इरादा नहीं है तुमने गुणा को मारा पर मेरी कोई प्रदिकरिया नहीं दी जानते हो क्यों क्योंकि उस बांद पर हजारों गुणा मौजूद है। फर्स्ट फेलियर है ना। बहुत दर्द देता है। दीरे दीरे आदत बढ़ जाएगी। हर फेलियर हमें असलियत के और खरीब ले आता है। और विवस्त हमें मिला देता है। हेलो दीदी। अभी। पापा अभी तक घर नहीं लोटे। बहुत डर लग रहा है। पापा किसानों के साफ गये हैं अभी तक नहीं लोटे। तुम खबराओ मत मैं देखता हूँ। अभी वाट्स हैप्लिंग। माइरा टोर लॉक किसी को भी आने मत देना। अभी। वुआ हाँ करता है अभी। आपकाइव पूआ, जाबनात वाम पूआ, एफ एफ फूआ अभी। अभी। आपक्छन उट एपक्छन प्लॉप प्लिवए व्लॉए कर दो, कर दो, कर दो! रहने दो! रिश्वत लेकर घलत नहीं करूँगा और अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लोगा स्टे ओर्डर किसी भी वक्त आ सकता है लेट स्पीड अप देख लो सारे एक्स्प्लोसिफ सही जंग से लगे हैं कि नहीं आज पास के बिल्डिंग्स को नुकसान न पोचे ओके जीरो टॉल्रेंस कुनो प्राब्लेम हाबेना शाइब आज अप देखनेगो यह क्या मजाग चल रहा है हमने आपको नोटिस भेजा था लेकिन बिल्डिंग बनती रही हमें इसे गिराना होगा साह अले छोड़ना तु किससे बात कर रहा है तुझे पता है राहूल सेन्गुपता के साथ मैं चीफ मिनिस्टर का भती जाहू और इस शेहर का सबसे बड़ा बिल्डर I know, sir तेरी प्रॉब्लेम क्या है? क्या चाहिए? I just want the building to come down, sir क्या बात कर रहा है? पूरा बिल्डिंग इरा देगा? पर यह बिल्डिंग पार्क पर इलीगली बनाई गई है सुन तुझे बिल्डिंग में दस फ्लट दे दूँगा छोड़ दे इसे रिश्वत लेकर गलत नहीं करूँगा अच्छा करने के लिए रिश्वत नहीं लेता है यू हापी? खुश हो ना? रेडी, sir angefथ ऌन काउंट थ्री नहीं अवीन हो गया न? ईविएक्वेट हो गया, न? ओन एसा मत करना ओनुज तना? तीन के बाद दसश्यत टिगर दब्लम ठीक हो जब आपने दो प्रकाशा को और बार्म से शोरी नशान का उन्हान को प्रांसफर ओडर है क्या है? इससे जएदा क्या हो सकता है? गुरू! उसे देखो! वो चाहिए क्या तो ए? हाँ! भुल्कुल! वो तुमेह मिल जाएगी! अबको तो चाहिए! किस टाइब के चाहिए चेक में नहीं नहीं करता हो नहीं आपने देखा नहीं पापा एए खेल का मतलब बिना देखे कि ये गलतियों को सुधारना है विटीजिस करेक्टर जीतना है तो एक बार ओगे दूसरी कंपार्टमें में शिफ्ट होते हैं नाची एक्स्थ्यूज में दी में बात करेंगे और दरवाजे के पास जाके पीएगे जाओंगा जरूर जाओंगा बस मुझे थोड़ा सा दूस मिल जाएगा पिने को करे ज़िझागे प्यारे में आफिएगे जाटि मेगें आफिगे वर टूस्यूजज तो कď आफिड़ाने में निच्छे में पना करेंगें एपिड़ाए़ जासिएगे में जाएगे अ ज reliable जाख जायाओोदूना जाणा है श्ज़ज़ झाल जदनों! झाल जटे सवाओा जबेशागost राहुल सेन गुपता ने तुम्हारे लिए गिफ्ट भेजा है सिस्टेम के साथ खिलवार नहीं चलेगा वो तुम्हें मारना नहीं चाता वो वस तुम्हें तोड़ना चाता है अब तुम्हें तूट चुके हो और हमेशा के लिए ऐसे ही रहोगे ध्रिए घुए अपने प्रेन प्रेन वेड़ना तो अपने तो करेंवे रहें अपनी बहन और माँ के साथ अपने पापा को भी खो दिया. मेरे पापा मुझे वापस मिल जाएंगे ये चोटी सी आस लेकर इस केम में आया था, Mr. Dashrut. मैं आपको आपसे मिलाने आया था. मैं हार किया. आपका इस तरह आपमान करना मेरा एरादा नहीं था, Mr. Dashrut. I am sorry, I am extremely sorry. सोच रहे हो के एक गुण्डे ने मेरी पत्नी और बेटी को मार दिया, तो मैं हार गया. वो राक्षस तो पूरी दुनिया में है. पर उन्हें वेवस्था सजा देगी या फिर पालेगी सवाल ये है. मैं वहाँ ट्रेन में नहीं हा रहा था. मेरी असली हार तब हुई जब उन्दरिंदों को. साथ लोगों के सामने दो मासूमों को मारने की सजा सिर्फ दो महीने हुई. कोर्ट रूम में फैसला सुनाते वक्त, राहुल सेन गुप्ता अपनी मुझों पर ताओ देते हुए, हसते हुए मुझे देख रहा था. उस दिन सच्चाई को तिल-दिल मरते हुए देख कर जी रहा हूँ. आज जो हुआ वो इस लाश का अंतिम संस्कार है. बेटा मैं जानता था कि तू अपनी जगे पर बिल्कुल सही है. तुझसे कोई भी गलती नहीं हुई. पर तू इस रास्ते पर चलेगा तो मेरे जैसे ही डूट जाएगा. यही सोच कर तुझे रोकना चाहा था. लेकिन बेटा मैं तेरी आँखों में बेवसी नहीं देख सकता. मैंने बचपन से ही तुझे हमेशा मजबून बनाया है, बेटा. शिद्ध से भागने वाला कायर कहलाता है. और मरते दम तक लड़ने वाला वीर होता है. मेरा बेटा हारा नहीं है, और उसे हारना भी नहीं चाहिए. तेरी चीट के लिए यह लाश कैसे कावाएगी यह बता, बेटा. पापा, वापस मुझे रहा दिखाने वाले मार्क तर्शिक बनो की. तेरा साल पहले वेस्ट बंगॉल बोर्ड से बाहर निकल कर, एपी पी एसी एक्जाम दिया था. एलेरू में पब्लिक हेल्थ आफिसर की पोस्ट मिली. पहले इंस्पेक्शन में पता चला कि पीने के पानी में, सील आइस, नाम के खतरनाक बैक्टीरिया मौझूद हैं. जब एक्शन लेने के लिए रिस्पॉंसिबल आफिसर से कंसर्ड किया गया, तो उस वक्त के कलेक्टर, लेट मिस्टर राज सिंग को मैंने रिपोर्ट दर्ज की थी. उस हजारो करोड रुपे के बिजनस की मालिक थी मिनिस्टर विशाखावानी. मेरे प्रोपोजल को ये कहकर रिजेक्ट कर दिया गया कि ये धाई लाग वोटर्स की जिंदिगी का सवाल है. मुझे धमकी मिली कि इंस्पेक्शन रिपोर्ट को फेक बनाओ वरना तुमारा ट्रांसफर कर दिया जाएगा. मैंने सुचा अगर मैंने ये काम नहीं किया तो भी वो लोग ये काम करवा लेंगे. फिर मैंने रिपोर्ट बद दिया तो उन्थी मुझे डिस्टिक्ट डेवलपमेंट ओफेसर के लिए प्रमोट कर दिया गया. योरॉनर आज से ठीक चार साल पहले जब किसान बांच से खेतों की बरबादी की समस्या को लेकर मेरे पास आये थे, तो मैं जरूरी एक्शन के लिए मत से पालन मंत्री शेरीमती विशाखावानी से सीधे मिलकर एक और रिपोर्ट सम्मीट की थी. इस पर मंत्री महोदिया ने मुझे चेतावनी दी थी कि थेलरू को हाथ लगाने से खून की नदिया बहेंगी और मुझे फेक रिपोर्ट बनाने का आदेश दिया. जब वरुन हैंसन की रिपोर्ट है तो मैं प्रिविएस कलेक्टर विजे कुमार से मिला और उनसे इस मामले में एक्शन लेने के लिए रिक्वेस्ट किया. पर उन्होंने मुझे से कहा कि आने वाले इलेक्शन में मैडम विशाखावानी की पार्टी क्लियर मेजारिटी से आ रही है. उनकी मर्जी के खिलाफ जाने से अंजाम बुरा हो सकता है. जब फेक रिपोर्ट का आदेश उनसे भी मुझे मिला, तो मैंने मजबूर होकर उसे बनाया और सम्मिट कर दिया. विटनिस इस एक्सक्यूज़़गा. पबिक हेल्थ आफिसर मिस्टर रंगनाथ. अगर मैं यह नहीं करता तो मेरी जगह पर किसी और से यह काम करवा लेंगे सोचकर मैंने ही कर दिया. नाव फॉरेस्ट ओफिसर मिस्टर जनार्दन राव. प्लीडिंग नॉट गिल्टी यूर उनर. मैंने बहुत सिंपली डीसी जी के आदेशों को फॉलो किया. वो काम मैंने ही तो मेरे अलावा किसी और से करवा लेंगे यह सोचकर मैंने ही कर दिया. विट्नेस इस एक्सक्यूस्ट, एक्स कोलेक्टर मिस्टर विजय कुमार. प्लीडिंग नॉट गिल्टी यूर उनर. जैसा दश्रच जी ने कहा, मेरे पास कोई रिपोर्ट महीं है. रिपोर्ट्स को फेक बनाने के लिए, मेरे लोगों ने कभी नहीं कहा सर. विशाखावानी का इस मामले में कोई दखल अंदाजी नहीं है. श्रिम्मती विशाखावानी आई प्लीड नॉट गिल्टी यूर उनर. मैंने इन में से किसी भी ऑफिसर्स को इंफ्लूएंस नहीं किया है. और इस बात का कोई सबूत भी नहीं है. बाप बिटा मिलकर अपने किये हुए गुनाहों को छुपाने के लिए मुझ पर इल्जाम लगा रहे हैं. मैं पिछले चालीस साल से जनता के लिए लड़ रही हूं और जनता के लिए जी रही हूं. इस कलेक्टर ने जो जाल पिछाए है उसमें फसकर मैं अपना वक्त बरबाद नहीं करूंगी. इस कैम को बढ़ा हवा देने वाले डी सी जी को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए. कोट से मेरी यही विंती है. The court is recessed for lunch. अगर ऐसे ही चलता रहा, तो न्याय हो चुका. देख लिया ना? कल वो केंदर सरकार को गाली दे रहे थी और आज जाके उसी से मिल गई. यहां जरूरत की मुताबिक alliances कैसे बदल जाते हैं? क्योंकि यहां सारी parties का agenda एक ही है. लगता है इन्हें अपने साथ मिला कर दिल्ली पार्टी गेम खिल रही है. इसे लिए experimental collector को रखा है. उनके chase board का तू भी एक प्यादा है बस. यह सर? आपने news देखा. यहां, I just heard, सर. तो आप जान देएंगे किस रास्ते पर जाना है? अफकोस यह सर. ठीक है. कौन है सर? हो मिनिस्टर. अब आगे क्या होगा? क्या होगा? क्या होगा? और प्लेयर्स बाहर रहकर और एक नया गेम खेलेंगे. मिस्टर अभीराम, यह ख्लोजिंग आर्ग्यूमेंट? यह रॉनर, यह केस एक व्यक्ति के बारे में, या एक वर्क के बारे में, या गंदरगी में फसे तलूरू के बारे में नहीं है. यह नदी ही हम हैं. और यह नदी ही व्यवस्ता है. इस महीने नौ तारीक को हुआ वा वाइलेंस. किसी के भढ़काने पर तभी के तभी होने वाला वाइलेंस नहीं था. कई सालों के लैंड सर्वेस, इंस्पेक्शन रिपोर्ट्स, हेल्थ रिकॉर्ड्स को फॉर्ज करते हुए, इस खराबी पर उंगली उठाने वाले आफिसर्स को डराते हुए, सामना करने वालों को खत्म करते हुए, किसानों और मत्सिकारों के बीच, श्रिमती विशाखावानी जी ने बनाय हुआ युद्ध वातावरन है. वो डीटेल्स सारे सबूतों के साथ आपके सामने रखी हैं, पर ये विचार उस सच के और इस जूट के बीच हो रहा युद्ध नहीं है. सच के और न्याय के बीच हो रहा युद्ध है. इस गंदी साजिश की वचा बनने वाले वो सारे गुनागार, आज राज की अताकत से बचने के लिए अपनी पार्टी को उपर की पार्टी से समझाते के लिए तयार कर रहे हैं. वहां का समझाता, यहां न्याय पर होने वाला अत्याचार है. Your Honor, लोग लोग तंत्र का मतलब सिर्फ वोट का हक, चिलाने का हक है बस इसी भ्रहम में. पर बिना बंधे से तूटने वाली व्यवस्था ही, उस लोग तंत्र की बुन्याद है ना जानते हुए अभी भी उस फ्यूडल व्यवस्था में ही जी रहे हैं. जनता ही नहीं, बकि सिविल सर्वन्ट्स और कोर्ट्स भी उन रूल्स के तले घुलाम की तरह ही जी रहे हैं. सिर्फ उपोजिशन पार्टी इलेक्शन स्ट्राटिशी को सीक्रेटली सुनने के कारण अमेरिका में एक प्रेसिडेंट को ही हटा दिया गया है. पर यहां, उत्तर प्रदेश में, एक लड़की पर रिपीटेडली अत्याचार करते हुए, अपने फैमिली मेंबर्स को मारते हुए, दो साल तक असेम्बली अटेंड किया एक एमेले ने. यही है, लोग तंत्र और फ्यूडल विवस्था के बीच का फर्क. पुलीस ही न्याई व्यवस्था बनकर, एंकाउंटर कर रही है, तो सारा देश ताली बजा रहा है. न्याई व्यवस्था के लिए, इससे बढ़ा कोई अप्मान हो सकता है क्या? मर्जी के मुताबिक गुनहेगारों को बचाते होई, मर्जी से लोगों को सजा देने वाले विशाखावानी जैसे लोगी कानून, न्याई और निर्नाई बन चुके हैं. न्याई व्यवस्था अगर अभी नहीं जाग उठी, तो फिर कब जगेगी बताईए? जनता चुनने वाले लेजिसलेटर्स, उस लेजिसलेशन को अमल में लाने वाले सीविल सवंट्स, न्याई की रक्षा करने वाली चुड़ी शिरी, ये तीन घोडे जब ठीक से काम करेंगे, तभी वो लोक तंत्र कहा जाएगा, सरकार कहा जाएगा. रास्ता भटके हुए उस लेजिसलेटिव घोडे को आज सामने से सवाल पूछ रही है, ये एक्सेकेटिव व्यवस्था, या आई व्यवस्था भी अपने पैरों पर खड़े होकर, उस घोडे पर जब लगाम लगाएगा, तभी होगा ये असली रिपॉब्लेक्ट! आपके इस फैसले में बस एक ही सवाल का जवाब ढूनना होगा या रोना, तलूरों में जिस दिन से ये साजिश शुरू हुई, उस दिन से 133 लोग सोसाइटी के मेंबर्स वरून हैंसन की तरह गायब हो चुके हैं, सौसे बही ज़्यादा किसानों ने आत्मात्या की है, आखिर किस का हाथ है, जीवन देने वाला तलूरों, और कितनी जाने लेगा, और इस नुकसान का जिम्मेदार आखिर कौन है, लास्ट बट नॉट लीस्ट, ये सारे स्कैम्स, चालीस साल से सबसे ज्यादा फाइदा किसे हुआ, ट्रक्रिती, प्रान और समाज को एक समान र अज़ रेस्ट माज के समान है, एक रेस्ट माज केसे यार होना सर, सर प्रदूशन पर आरून हैंसन और अभी राम ने जो एविटेस सम्मिट किये हैं वो पूरी तरह से सच हैं ऐसा टर्मिनल का मानना है सुप्रीम कोड के आदेश के मुताबिक पांच काउंटर तक ही नहीं बलकि नौ काउंटर तक जबूरत पड़ी तो आर्मी की साहता लेकर सभी तेलरू के बादों को मिटाने का आदेश ले रहे हैं प्रजापतिनी दी और व्यपारी होने के नाते तेलरू से सबसे ज़्यादा फाइदा उठाने वाली श्रिमती विशाखा वानी को प्रतम आरूपी निर्धानित करते हुए उनके साथ साथ जेपिटी कोलेक्टर दशरत, एक्स कोलेक्टर विजे कुमार, फर्स्ट ओफिसर जनारदर राव, हेल्थ ओफिसर रंगनाथन, सेक्शन 299-300-304-A, 171-E के तहर्ट इन सब को हट्यारे निर्धानित करते हुए आज इवन कारावास की सजा सुनाई जाती है आडर, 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 कोट का डिसिप्लर तोडने के जुर्में इन सभी को कस्टडी में ले लिए जाए थे, और फेशला बदल दूगी, देख लेला, है तोड़ इजेड गया, होट्यारे उनक्टर अच्छार्ट, इस देख ले लेला, नर्सिमा, क्या कर रहे हो तुम लोग? छोड़ो मुझे. I'm sorry, Papa. ये मेरी किरफतारी नहीं बिठा. मेरी रिहाई है. छोड़ो मुझे. लिव मियानौर! Hey! तुझे क्या लगता है कि तुझ जीत गया? हरार कर रहोंगी तुझे. एक हटे मेरी इस फैसले को सुप्रीम कोड से बदल बात होगी. देख लेना. एक हटे के अंदर फैसला बदल जाएगा. I will change the wording in a week. छोड़ो मुझे. छोड़ो मुझे. छोड़ो मुझे. छोड़ो मुझे. छोड़ो मुझे. मैडम. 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 जोड़ो मुझे. मैं ना ही आपका दुश्मन हों, और ना ही आप मेरी दुश्मन हों. आपके पिताजी और मेरे पिताजी को तोड़ने वाली विवस्था ही हमारी दुश्मन है. ये जी तूस विवस्था पर है. इसके हकदार आप भी हो. विशिंग यू वेल मेडम. विवस्था इतनी आसानी से नहीं बदलेगी, पिटा. ये विवस्था कभी नहीं बदलेगी. येज़ लुके लुब लुब लुबड़ने और महार, लुझक siouxब मोहां है। लूप लुब rebellion सहा हम लूवपे लूपते लुब लुब दखर है। येज이지 वेओने नहीं युब लगर देतने लुवने लुब लुवने हैश्गारे लुब लुषने कौन हो तुम लूग। क्या कर रहे हो? क्या कर रहे हो? कौन हो तुम? अरे रुक जाओ! वांध बादने आये थे हाओ? कौनो! किसने भेजा तुम है? कौन बादना चाहता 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 है? किसान है बाधित है उस नदी को छोड़ दो यह कहकर धर्ना किया था ना और अब तुम लोह ही तुम लोह ही उस नदी पर बांध बना रहे हो हम नहीं बनाया है इसमें गलत क्या है तुम्हारी जाहती के लोगोंने 40 साल कपजे में रख करोडों कमाया है हम भी 40 साल फाइदा लेने के बाद नहीं की बात करेंगे क्यों भाई मेरी जाती मेरी जाती कौन सी जाती है रहे कौन सी जाती है क्या कर रहे हैं चर्म नहीं आती तुम्हें किसे क्या बोल रहा है समझ में आ रहा है तुझे अरे तुझे खाना खाता है या घास खाता है बता बाबू आप चाहिए बाबू मैं यहां सब समाल लूँगा कल सुबह होने से पहले एक भी बांध बांध नहीं दिखेगा बाबू आप जाएए यास जाएए कर दो दो जाएए कर दो कर दो एक रहाव टो आपका प्राइब एफ में एका इना प्राइब एक रहाव गाव एका का रहा है। चाचा जी, मुझे माफ कर देना बेटा चाहाँ झाण़ नाहाँ झाण meaning तेलरू और समुद्र में भी पूरी तरह चान बीन करके हमारे कलेक्टर अभिराम जी की बोड़ी को लेकर आएंगे कि अटरू सम्क्टर में जी कि मैं सम्क्मार्स